प्रिय बंधुओं, जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। मैं निखिल सबलानिया नई दिल्ली से बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तक Who Were Untouchables and How They Became Untouchable, अछूत कौन थे और वे अछूत कैसे बने, कहें अछूत कौन और कैसे का आज ग्यारहवा भाग प्रस्तुत करने जा रहा हूँ इस वीडियो का, और पुस्तक का ये दसवां अध्याय है, गौमांस भक्षण छुआछूत का मूलाधार। इससे पहले आपने सुना होगा अध्याय नौ, बौद्धों का अपमान, छुआछूत का मूलाधार, जो कि पुस्तक के चौथे भाग में सब भाग आते हैं, दो भाग। तो मैं पढ़ता हूँ अध्याय दस, गौमांस भक्षण छुआछूत का मूलाधार। अब हम जनगणना आयुक्त के परिपत्र में दी गई संख्या दस को लेते हैं। इसका प्रसंग तो ये जो इससे पहले वाले भाग में बताया गया है कि किस तरह से जो आज शेड्यूल कास्ट हैं उनको किस तरह से विभाजित किया गया था 1909 में के बाद उन्नीस सौ दस में जो जन, जनसंख्या जनगणना हुई थी, तो उसमें से दस पॉइंट थे और दस पॉइंट में से एक था कि वे लोग जो कि गाय का मांस खाते हैं और गाय काटते हैं तो वह शेड्यूल कास्ट की श्रेणी में जो रखे गए, बाद में अछूतों की श्रेणी में जो आए, तो उसके दसवें इस भाग में था ये चरित्र था एक। तो इसके ऊपर अब बाबा साहब बता रहे हैं कि अब हम जनगणना आयुक्त के परिपत्र में दी गई संख्या दस को लेते हैं। इसका प्रसंग पूर्व अध्याय में आ चुका है जो गौमांस खाने से संबंधित है। जनगणना के परिणामों से ज्ञात होता है कि जो जातियां आजकल अछूत गिनी जाती हैं उनके भोजन का मुख्य मद मरी गाय का मांस है। हिंदू जाति चाहे कितनी ही नीच क्यों ना हो, गौमांस का स्पर्श नहीं करेगी। दूसरी ओर कोई जाति नहीं जो वास्तव में अछूत है और जिसको मृत गौ से कुछ लेना देना नहीं। कुछ उसका मांस खाते हैं, कुछ उसका चमड़ा उतारते हैं और कुछ उसके चमड़े तथा हड्डियों की चीजें बनाते हैं। जनगणना के आयुक्त के सर्वेक्षण से यह प्रमाणित हो जाता है कि अछूत गौमांस खाते थे। तो प्रश्न यह है कि क्या गौमांसाहार का अस्पृश्यता की उत्पत्ति से कोई संबंध है अथवा अछूतों के आर्थिक जीवन में यह एक सामान्य घटना है? क्या हम यह कह सकते हैं कि छितरे व्यक्तियों को जो गौमांस खाते थे अछूत कहा जाने लगा? यह तथ्य है। सर्वप्रथम हमारे पास ये तथ्य हैं कि अछूत और अछूत कहे जाने वाले अन्य समुदाय मृत गौमांस खाते थे, अन्य नहीं। छुआछूत और मृत गौमांस के प्रयोग के बीच में इतना अधिक गहन संबंध है कि छुआछूत की जड़ों का सिद्धांत अकाट्य प्रतीत होता है। दूसरे, यदि अछूतों और हिंदुओं को अलग करने वाली कोई बात है तो वह है गौ मांसाहार। हिंदुओं के आहार के दो सिद्धांत हैं।
जो विभाजक रेखा का कार्य करते हैं। एक सिद्धांत मांसाहार के विरुद्ध है जो हिंदुओं को शाकाहारियों और मांसाहारियों में विभाजित करता है। दूसरा सिद्धांत गौ मांसाहार के विरुद्ध है जो हिंदुओं को उन दो वर्गों में विभाजित करता है जो गौमांस खाते हैं और जो गौमांस नहीं खाते हैं। छुआछूत के बारे में पहली विभाजक रेखा का कोई महत्व नहीं है, लेकिन दूसरी विभाजक रेखा का महत्व है, क्योंकि यह अछूतों और गैर अछूतों को पूर्ण रूप से विभाजित करती है। गैर अछूत चाहे वे मांसाहारी हैं या दूसरे हैं, सभी गौमांसाहार के विरुद्ध में एकजुट हैं। सभी गौमांसाहार के विरोध में एकजुट हैं। गैर अछूत तो गैर अछूत अर्थात जो हिंदू हैं, वे चाहे मांसाहारी हैं अथवा नहीं, वे चाहे मांसाहारी हैं या दूसरे, सभी गौ मांसाहार के विरोध में एकजुट हैं। अतः अछूत जो बिना किसी संताप और पश्चाताप के आदतन गौमांस खाते हैं, हिंदुओं के विरुद्ध हो गए हैं। अछूतों पर हिंदुओं द्वारा ये बाबा साहब एक टिप्पणी है कि अछूतों पर हिंदुओं द्वारा गौमांस खाने का जो दोषारोपण किया जाता है, उससे प्रभावित होकर अछूतों ने गौमांस खाना छोड़ने के बजाय एक नए दर्शन का आविष्कार किया है। उनका कहना है कि हम गौमांस को यूँ ही इधर उधर न फेंक कर उसे खा लेते हैं। यह हमारी गौ भक्ति का श्रेष्ठ ढंग है। ये पुरानी कोई बात रही होगी। खैर, आगे पढ़ते हैं पुस्तक में। इस संदर्भ में यह सुझाव देना कोई बड़ी बात नहीं है कि जिन्हें गौमांस भक्षण के प्रति घृणा है, वे गौमांसाहारियों को अछूत माने। वास्तव में गौमांसाहार अछूतपन का प्रधान कारण होने के संबंध में किसी प्रकार की अटकलबाजी की आवश्यकता नहीं। इस नए सिद्धांत का हिंदू शास्त्र ही समर्थन करते हैं। वेदव्यास स्मृति में निम्नलिखित श्लोक है, जो अंत्यजों की श्रेणी में गिनी जातियों के नाम और उनकी स्थिति का आधार बताते हैं। चर्मकार, मोची, भट्ट, सैनिक, भील, रजक, धोबी, पुष्कर, नट, अभिनेता, व्रात्य, मेढ़, चांडाल, दास, स्वापक, कौलिक तथा दूसरे सब जो गोमांस खाते हैं अंत्यज कहलाते हैं। सामान्यतः स्मृतिकार अपने मंतव्यों के क्यों और कैसे के चक्कर में कभी नहीं पड़ते, लेकिन यह एक अपवाद है, क्योंकि यहाँ वेद व्यास अस्पष्टता के कारणों की व्याख्या कर रहे हैं। इसमें तथा वे दू, वे दूसरे सब जो गौमांस खाते हैं वाक्यांश बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसमें क्या कहा था क्या लिखा था कि चर्मकार भट्ट भील रजक पुष्कर नट व्रत्य मेड़ चंडाल दास स्वापक कौलिक तथा तथा वे दूसरे जो सब गौमांस खाते हैं अंत्यज कहलाते हैं। तो बाबा साहेब कह रहे हैं कि जो ये लिखा है इसमें तथा वे दूसरे सब जो गोमांस कहलाते हैं गौमांस खाते हैं, वाक्यांश बहुत महत्वपूर्ण है। इसका मतलब है कि स्मृतिकार इस बात को जानते थे कि छुआछूत का कारण गौ मांसाहार में दिया है। वेदव्यास की इस उक्ति के बाद किसी प्रकार के तर्क वितर्क का स्थान नहीं रह जाना, रहना चाहिए। यह तो हाथ कंगन को आरसी क्या बात जैसी है और विशेषता यह है कि यह व्याख्या बुद्धिगम्य भी है, क्योंकि जो कुछ हम जानते हैं उन बातों से इसका पूरा पूरा मेल बैठता है, पूरा पूरा मेल बैठता है। अस्पष्टता की उत्पत्ति की खोज में दो नई बातें सामने आई हैं। एक बात तो वह सामान्य घृणा है जो ब्राह्मणों ने बौद्धों के विरुद्ध फैला रखी थी और दूसरे छितरे व्यक्तियों के मांस खाते रहने की आदत। जैसा कि पहले कहा गया है, केवल पहली बात छितरे आदमियों पर अछूतपन का कलक लगने के लिए पर्याप्त नहीं समझी जा सकती, क्योंकि ब्राह्मणों ने बौद्धों के प्रति जो घृणा का भाव फैलाया था वह तो सामान्य रूप से सभी बौद्धों के विरुद्ध था, कुछ केवल छितरे व्यक्तियों के विरुद्ध तो था नहीं। केवल छितरे व्यक्ति ही अछूत क्यों बने? इसका मुख्य कारण यही था कि वे बौद्ध तो थे ही, उसके साथ उन्होंने अपनी गौमांस खाने की नई आदत भी बना ली थी। इससे ब्राह्मणों को अपनी नई गौ भक्ति को उसकी चरम सीमा तक पहुँचने पहुँचाने का और अवसर मिल गया। तब हमारा निष्कर्ष यह है कि छितरे व्यक्ति होने के कारण वे घृणा के पात्र बने। क्यों वे बौद्ध थे? क्या वे बौद्ध थे और गौ मांसाहारी होने के कारण अस्पृश्यता का शिकार हुए? गौ मांसाहार को छुआछूत का कारण होने के सिद्धांतों के स्वीकार करने से अनेक प्रश्न पैदा होते हैं। समालोचन, समालोचक निश्चय ही पूछेंगे, हिंदुओं का गौ मांसाहार के विरुद्ध घृणा का कारण क्या है? क्या हिंदू सदा से ही गौ मांसाहार के विरुद्ध रहे हैं? जिस समय हिंदुओं ने गौमांस भक्षण छोड़ा, उन्होंने भी उसी समय क्यों नहीं छोड़ दिया? क्या अछूत सदैव रहे रहे हैं? यदि ऐसा समय था जब अछूत गौमांसाहारी होने के बावजूद अछूत नहीं थे, तब बाद में गौमांसाहार छुआछूत का कारण कैसे बन गया? यदि हिंदू गौमांस खाते रहे हैं तो उन्होंने उसे कब खाना छोड़ा? यदि अस्पृश्यता हिंदुओं के गौमांसाहारी होने के विरुद्ध घृणा की स्रोत है, तो हिंदुओं को गौ मांसाहार छोड़ने के कितने समय बाद छुआछूत अस्तित्व में आई? इन प्रश्नों का उत्तर देना ही होगा। बिना उत्तर दिए यह नया सिद्धांत संदेहास्पद रहेगा। इसे लोग संभव मान सकते हैं, किंतु इसे निरापद स्वीकार नहीं करेंगे। जब मैंने एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया है तो मुझे इन प्रश्नों का उत्तर भी देना ही होगा। मैं निम्नलिखित शीर्षकों में उत्तर देना चाहूँगा। क्या हिंदू गौमांस नहीं खाते थे? हिंदुओं ने गौमांस खाना क्यों छोड़ा? ब्राह्मण शाकाहारी क्यों बने? गौमांसाहार से छुआछूत की उत्पत्ति क्यों हुई? और छुआछूत की उत्पत्ति कब से हुई? मित्रों, इसके बाद भाग पांचवा हम शुरू करेंगे, जिसमें अध्याय आएँगे। क्या हिंदू गौमांस कभी नहीं खाते थे? गैर ब्राह्मणों ने गौमांस खाना क्यों छोड़ा? ब्राह्मण शाकाहारी क्यों बने? गौमांसाहार से क्षत्रिय व्यक्ति अछूत कैसे बने? इसे आप हमारे अगले वीडियो में सुन सकते हैं कि वीडियो नंबर बारहवा शायद बारहवा होगा। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय।